Hello friends, welcome to my YouTube channel AR Resolution. आज की वीडियो में हम H B electrophoresis test के बारे में जानेंगे, जिसे हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट भी कहा जाता है और बीटा थैलेसीमिया टेस्ट भी कहा जाता है। यह हीमेटोलॉजी का टेस्ट होता है। तो इसकी जो वीडियो मैंने बनाई है दो, दो पार्ट में बनाई है। ये पार्ट वन है। दो पार्ट में इसलिए बनाई है क्योंकि एच पी एल सी जो टेस्ट है वो हीमोग्लोबिन का टेस्ट होता है। तो उसके लिए हम सबसे पहले हीमोग्लोबिन के बारे में जान लेते हैं कि हीमोग्लोबिन क्या होती है, टाइप्स ऑफ हीमोग्लोबिन, इससे रिलेटेड सारी डिटेल्स हम इस वीडियो में जानेंगे ताकि जो सेकंड पार्ट है इसका वो हमें ईजिली समझ आ सके। What is hemoglobin? Hemoglobin abbreviated H B और एच जी बी। हीमोग्लोबिन को एच बी और एच जी बी भी कहा जाता है। Is the iron containing oxygen transport meta metallo metalloprotein in the red blood cells. हमारी रेड ब्लड सेल्स में जो है आयरन और जो प्रोटीन है हीमोग्लोबिन में प्रेजेंट होती है। हीमोग्लोबिन जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, हेमा, हेम और ग्लोबिन। तो जो उसका हेम पार्ट होता है उसमें जो है हमारी आयरन मौजूद होती है, बट जो उसका सेकंड पार्ट होता है ग्लोबिन, उसमें प्रोटीन पाई जाती है, इसलिए इसे मेटालो प्रोटीन भी कहा जाता है। एच बी जो है वो रेड ब्लड के थ्रू, एच बी जो है वो रेड ब्लड सेल्स में पाई जाती है और रेड ब्लड सेल्स के थ्रू वो जो है ऑक्सीजन जो है हमारी बॉडी में पास आउट करती है। और जो रेड ब्लड सेल्स होती है वो हमारी जो है मिच्योर होती हैं, उसमें हंड्रेड पर जब वो मिच्योर हो जाती हैं रेड ब्लड सेल्स तो उनमें हंड्रेड परसेंट हीमोग्लोबिन जो है वो पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन का जो मेन फंक्शन होता है वो होता है ऑक्सीजन जो है वो पास आउट करना। आरबीसी की जो लाइफ होती है वो एक सौ बीस दिन की होती है। टाइप्स ऑफ, अगर हम टाइप्स ऑफ हीमोग्लोबिन की बात करें तो there, there are various form of hemoglobin present in a human from embryo to adults. जो ह्यूमन्स होते हैं उनमें एम्ब्रियो मतलब होता है जब स्टार्टिंग में जब बेबी बन रहा होता है तो स्टार्टिंग के जो टेन वीक्स होते हैं तब, तब तक जो बेबी का पार्ट होता है उसको एम्ब्रियो कहा जाता है। एम्ब्रियो, एम्ब्रियो स्टेज से लेकर अडल्ट स्टेज तक डिफरेंट टाइप्स ऑफ हीमोग्लोबिन जो है वो पे-, एक ह्यूमन में पाई जाती है। There are seven types of hemoglobin. Four, four जो हैं वो एम्ब्रियो स्टेज में पाई जाती हैं, एक जो है वो फेटस स्टेज पे पाई जाती है, मीन्स टेन वीक्स के बाद का टाइम और सिक्स मंथ तक का। And two as any adult to whole body, मतलब टू स्टेज जो है वो फेटस जो मतलब सिक्स मंथ्स के बाद की जो सिचुएशन होती है उससे लेके अडल्ट तक जो है टू स्टेजेस हीमोग्लोबिन की पाई जाती है। अब हम बात करते हैं एम्ब्रियो स्टेज की। तो एम्ब्रियो स्टेज में जो है हीमोग्लोबिन कौन सी पाई जाती है, तो इसमें फोर टाइप्स की हीमोग्लोबिन पाई जाती है। H B grow one, H B grow two, H B Portland one, H B means H B means haemoglobin, Portland two. तो जो फर्स्ट पाई जाती है, जो फर्स्ट पाई जाती है इसमें, एक सेकेंड, जो फर्स्ट इसमें पाई जाती है एच बी ग्रो वन, इसमें जो कंपोज होता है वो टू जीटा होते हैं और टू एप्स एप्सिलॉन होते हैं, जो कि हाई प्रोपोरेशन में वर्क करती हैं। फिर होती है H B grow two, H B जो टू होती हैं वो हमारी ग्रो टू होती हैं, उनमें टू अल्फ़ा पाए जाते हैं और टू एपिसलॉन चैन में पाए जाते हैं, जो कि लो प्रोपोर्शन में वर्क करते हैं। फिर आता है हीमोग्लोबिन पोर्टलैंड वन, कंपोज टू, इसमें टू जीटा होते हैं और टू गामा प्रेजेंट होते हैं चैन में। फिर आता है पोर्टलैंड टू, पोर्टलैंड टू में कंपोज टू जीटा होते हैं और टू बीटा होते हैं। जो एम्ब्रियो स्टेज होती है वो हमारी, मैंने जैसे पहले ही बताया था, जब बच्चा सिक्स मतलब जो फेटस एम्ब्रियो होता है वो सिक्स जो टेन वीक्स टेन वीक्स तक का जो होता है वो होता है। पर जो आफ्टर टेन वीक्स तक, टेन वीक्स के बाद होता है सिक्स मंथ तक का, वो आता है हमारे फेटल हीमोग्लोबिन में, जिसमें कि जो जो stage four four stages pass out होने के बाद जो रिप्लेस हो जाती है हीमोग्लोबिन एच बी एफ में। एच बी एफ क्या होता है? अब एच बी एफ में कंपोज पाया जाता है two alpha and two gamma, two alpha and two gamma. फिर आता है अडल्ट। अडल्ट में क्या होता है? अडल्ट जो होती है हीमोग्लोबिन एफ, यानी कि जो फेटल फेटस हीमोग्लोबिन थी या फेटल स्टेज जो थी उसके बाद का टाइम, यानी कि सिक्स मंथ्स के बाद का टाइम। तो सिक्स मंथ्स के बाद जो हीमोग्लोबिन होती है वो अडल्ट हीमोग्लोबिन में चेंज हो जाती है। ये टू टाइप्स की होती है, एच बी ए जिसे एच बी ए या एच बी ए वन भी कहा जाता है। इसमें कंपोज होते हैं two alpha and two beta chain. H B two इसमें कंपोज होते हैं two zeta and two delta chain and small amount में जो है हीमोग्लोबिन एफ भी रिमेनिंग होता है इसमें।
अगर वैल्यूज़ की बात करें तो एच बी ए वन इसका नाइन्टी फाइव परसेंट तक अराउंड होता है, ninety five to ninety six, and H B A two जो है दो से तीन परसेंट तक होता है। एच बी एफ जो है वो वन से टू, एक या दो परसेंट जो है फेटस स्टेज में जो हीमोग्लोबिन होती है वो भी प्रेजेंट पाई जाती है। आई होप आप लोगों को ये फर्स्ट पार्ट जो है एच पी एल सी का समझ में आया होगा। इसके सेकंड पार्ट भी जो है मैं जल्दी ही प्रेजेंट करूँगी। Thank you friends.